हेलो स्टुदेंट्स गुड आफ्टर नून एंड विलकम मैं साइन्स पिरिट में डियम रोकड़े आप सभी का आज की स्पिरिट में स्वाकत करता हूँ और सेकंड सेमिस्टर में साइन्स काम एट चाप्टर या पर स्टार्ट करने वाले क्लॉट्स और फाइबर्स क्युक्त मतलब जो हमारे कपड़े होते हैं और कपड़ों में जो धागे यूज़ किया जाते हैं उनके बारे में आज हम इस चप्टर से information लेने वाल है, okay, so, before explanation in this chapter, some of the learning objectives, so, what will be the learning outcomes in this chapter, so, first, types of cloths, मतलब कितने प्रकार के कपड़े होते हैं, इन कपड़ों के प्रकार के बारे में, हम यहाँ पे देखने वाले types of cloths, और second हमारो objective है, materials for making cloths, okay, मतलब कपड़े बनाने के लिए, जो material use किया जाता है, वो किस तरीके से होता है, okay, मतलब materials for making cloths, कपड़े बनाने के लिए, जो materials use कि जाता है, उस materials के बारे में भी हम यहाँ पे information लेने वाले है, उसके बार एक third objective है, कि care of cloths, यानि कपड़ों की देखभाल किस तरीके से की जाए, या फिर हम अपने कपड़ों की देखभाल किस तरीके से कर सकते हैं, यह भी हम यहाँ पे देखने वाले, okay, so all the objectives are explained in one by one, so think and discuss विचार करें और चर्चा करें, कि which type of cloths do you wear in different seasons, okay, हम विचार कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं, इसके बारे में कि different season में हम different types की cloths wear करते हैं, पहनते हैं, wear करना हैं, पहनना, okay, तो which type of cloths do you wear in different seasons, याने आप summer में देखिए, rainy season में देखिए, या फिर winter season में देखिए, हम different types की cloths यहाँ पे पहनते हैं, okay, जैसे अभी winter चल रहा है, तो हम उनी कपड़े पहन रहा है, गरम कपड़े पहन रहा है, ताकि ठंड से हम बच सके, अगर rainy season के हम बात करते हैं, तो rainy season में हम raincoat पहनते हैं, जो खास उसी के लिए बनाया जाता है, और summer के अगर बात करें, तो हम cotton के कपड़े पहनते हैं, कि जो गरमी से बचा सके, तो different season में हम different cloths यहाँ पहनते हैं, what are your cloths made up of, what are your cloths made up of, याने आपके कपड़े किस तरीके से बनते हैं, okay, तो आज हम यही द प्रकार कपड़े किस तरीके से बनते हैं, okay, different season में किस तरीके से कपड़े पहनने पढ़ते हैं, यह भी हम यहाँ पर देख रहे हैं, okay, so let's start, our basic needs are food, shelter and cloths, आपको पताए कि इंसानु की जो जरूरते हैं, okay, अभी इंसानु की जो मुखी जरूरते होती है, main, okay, our basic needs, याने आपकी जो basic जरूरत है, वो है सबसे पहले food, खाना, उसके बाद shelter है, मतलब निवारा और उसके बाद cloths, मतलब रोटी, कपड़ा और मकान, okay, रोटी, कपड़ा और मकान यह हमारी basic needs है, okay, तो इन basic needs पर देखिए कि our basic needs are food, shelter, food, मतलब खाना, shelter, मतलब मकान, याने रहने के ल लिए कपड़े, यह हमारी basic जरूरत है, okay, और basic needs are food, shelter and cloths, we cannot live without food, okay, मतलब बीना खाने के हम जिन्दा भी नहीं रह सकते, रहेंगे लेकिन कितने दिन, ज्यादा दिनों तक नहीं, okay, we cannot live without food, shelter and cloths, protect us from changing weather conditions and some other dangers, okay, अब यहाँ पर देखिए कि हमारी खाने की जरूरत होगी, यहाँ पर, यहने हमें खाना मिल गया, तो हम जिन्दा रहेंगे, लेकिन देखिए कि, shelter and cloths, shelter and cloths, protect us from changing weather conditions and some other dangers, मतलब समझों कि, कोई अगर changes हो रहा है, weather condition change हो रही है, okay, तो weather condition change होने के बाद आपको रहने के लिए घर तो चाहिए, okay, पहिनने के लिए कपड़े तो चाहिए, पहिनने के लिए कपड़े नहीं है, और ठंड अगर बढ़ गई है, घर भी नहीं है, तो फिर क्या करोगे, तो आदमी तो ठंड से ही बाहर शिकूर ज रहना चाहिए, धूब ज्यादा अगर है, तो धूब से बचने के लिए हमें कपड़ों की जरुरत होती है, उसके बाद आराम की जरुरत होती है, तो इसके लिए shelter and cloths होती हमें protect करते है, तो यही हमने यहाँ पे देखा है, try it out, write W for those cloths shown below that are warm in winter and as, as for those warm in summer, okay, so W for winter and as for summer, okay, W for winter and as for summer, तो यहाँ पर आपको यह देखना है कि यहाँ पे जो cloths है, इन cloths को winter में कौन से cloths पहने जाते हैं, और summer में कौन से cloths पहने जाते हैं, यह आपको complete करना है, तो यह हुआ आपका introductions, cloths and fibers के बारे में, जो cloths बनाते वक्त यूज़ किया जाता है, यह पिर हम जो कपड़े पहने उसमें cloths and fibers को यूज़ किया जाता है, उसके बाद हम first, हमारा point start कर रहा है, types of cloths, okay, types of cloths, good cloths make us look smart, okay, अगर अच्छे कपड़े हैं, तो आप पहनने के बाद अच्छे दिखते हो, okay, they also protect our body from cold, heat, rain, dust and insect bites, okay, मतलब कपड़े पहनने से क्या होता है, कि हमने कपड़े पहनने है, तो कपड़े पहनने के बाद क्या होता है, हम तो smart दिख रहा है, लेकिन smart दिखने के बाद-बाद, they also protect our body, मतलब कपड़े क्या कर रहा है, हमारे body को protect कर रहा है, किस से, ठंड से, मतलब cold, heat, गर्मी से, rain, बारिश से, उसके बाद dust, okay, dust से हमें वो protect कर रहा है, and insect bites, यानि कोई भी किले हमें काट ना सके, इसलिए कपड़े हमारी मदद कहते हैं, हमें protect करते हैं, मतलब हमने कपड़े पएने, तो हम, हम ठंड से बच गए, गर्मी से बच गए, बारिश से बच गए, और उसी के साथ-साथ, हम रास्ते से चलते हैं, तो dust हमारे शरीर से नहीं चिपकती है, हमारे बोडी को नहीं चिपकते वह कपणों के उपर होती मतलब कपड़े आ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं अगर कोई इंसेक्ट होता है तो इंसेक्ट काटनी के लिए आएगा तो वह कपड़ों we wear woolen cloths in winter winter में हम woolen के cloths पहनते हैं मतलब उन्ही कपड़े जो होते हैं गरम कपड़े जो होते हैं श्वेटर है मफ्रॉल है ऐसे उन्ही कपड़े हम winter में पहनते हैं to protect ourselves from cold मतलब ठंड से बचने के लिए ही हम ऊलन के कपड़े पहनते हैं cotton cloths protect us from the heat of the sun अभी देखो की winter में हमने ऊलन कपड़े पहने है और summer में हमने cotton कपड़े पहने है so what are the use of the cotton cloths to protect us from heat of the sun so cotton cloths protect us from the sun of the heat of the sun मतलब cotton के कपड़ी क्या कर रहा है सुती कपड़े जो होते है यह cotton के कपड़े गर्मी की सुरज की जो उर्जा होती है सुरज से निकलने वाली जो गर्मी होती है उसको protect करने के source cotton के कपड़े पहने जाते है मतलब समर में cotton के कपड़े पहनना बहुत ही बहुत ही जरूरी है These are the needs when we go out in the rain अगर बारिश में हम बाहर जा रहे तो बारिश में आपको woolen के या फिर cotton के कपड़े पहनने की जरुरत नहीं है बारिश में आप अगर उलन और कॉटन के कपड़े पहनोगे तो आप गिले हो जाओगे और पानी आपके बॉड़ी से चिपका रहेगा तो ऐसा नहीं होना चाहिए तो इसके लिए आपको देखिए कि कॉड़ी we wear raincoats wrap we go out in the rain rain बारिश में आप अगर बाहर जा रहे तो आप को raincoat ही पहनना पड़ेगा ओके स्वेर्ण कोड़ अध्य ऌनट बनाया जाता है यह यह रेनकोट waterproof बनाया जाता है और waterproof होने की वज़े से आपके बॉड़ी को जो बारिश का बानी वो टच नहीं करेगा, उके, अस फ्रॉम दा रैन, दे प्रोटेक्ट अस फ्रॉम दा रैन, यानि बारिश आपको बचाने के लिए रैन कोट्स यूज होंगे, मतलब हमने देखा है कि winter में, summer में, या फिर rainy season में हम different types के कपड़े पहनते हैं, if we wear the same dress for many hours, ज्यादा समय के लिए आपने एक ही dress पहनना है, if we wear the same dress for many hours, what happens? क्या होगा? सुचा है, so it becomes dirty, क्या होगा? कि ज्यादा समय के लिए हमने एक ही dress पहना है, तो वो क्या हो जाएगा? dirty हो जाएगा, गंदा हो जाएगा, so dust settles on it, if we do not wear clothes, the dirt would stick to our body, मतलब ज्यादा समय तक हमने एक ही dress पहना है, तो उस पे dust हो जाएगी, और यह dust देखे, if we do not wear clothes, the dirt would stick to our body, तो यह ज्यादा देर तक आपने जो dress पहना है, उसको आपको change करना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा, कि dress पे जो dust है, चिपकी हुई, वो आपके body को चिपक जाएगी, if you do not wear clothes, the dirt would stick to our body, so cloths protect us from dust, याने ज्यादा समय के लिए आपने जिस dress को पहना भी है, तो दिन भर आप जितना भी घुमोगे तो वो पूरी dust उसी shirt के उपर होगी, similarly, if we wear long-sleeved cloths at night, we can protect ourselves from mosquito bites, मतलब, long-sleeved, हम अगर रात को पहनते हैं, okay, जो dress या फिर कपड़े पहन रहा है, वो लॉंग होने चाहें, ताकि mosquito हमें काट ना सकें, okay, so cloths therefore protect us from insect bites too, okay, insect bites too, so knit, tidy and comfortable cloths also contribute to good health, okay, यहाँ पर दिखें कि knit and tidy and comfortable cloths जो होते हैं, यह आपके good health के लिए contribute करते हैं, आपको अच्छी health रखने के लिए contribute करते हैं, we made dress according to the latest fashions and customs, but or cloths should also be made of material which goes well with the weather condition in different season, okay, अब यहाँ पर दिखें कि according to latest fashions and customs, we made dress, मतलब जो dress बना जाते हैं, वह according to the latest fashions, okay, latest fashions किस तरीके से चल रही है and customs, but or cloths should also be made of material which goes well with the weather condition in different season, मतलब fashion कुछ भी रहे, fashion के हिसाब से वह कपड़े तो बनाते ही है, custom के हिसाब से, लेकिन different season में किस तरीके से कपड़े पहनने चाहिए, उसके उपर भी धान होता है, और वह इसे ही कपड़े यहाँ बनाये जाते हैं, तो हमने देखा है, types of cloths में, कपड़ों को मेड़ किया जाता है, तो आज हम रुकेंगे यही पे, goodbye, take care, next period में हम देखेंगे materials for making cloths, तो आज हम रुकेंगे यही पे, goodbye, take care, कर रेंगे लें जाज हैं।